यहाँ पे मुखिया जी कुछ काम किए हैं?
कुछो ना जल नल कुछो ना पैखाना कुछो ना घर देखियौ ना हमर जे कैसे है।
नल जल का है बाथरूम ना है।
मतलब ये इस वार्ड में काम ही नहीं हुआ है।
ना ना काम कोई काम ना भेल।
आठ नंबर वार्ड में कोई भी काम नहीं हुआ है जल नल चाहे गृह घर उर कुछ भी नहीं मिला है।
जिस ढंग से काम होना चाहिए उस ढंग से नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है। नमस्कार, प्रणाम, गोर लागतानी। आप लोगों का स्वागत करते हैं हम दूसरे प्रोग्राम मैं बनूँगा मुखिया। वैसे तो हम बता दें कि जो भाभी जी है ना, यहाँ पे बहुते कुछ पता करते हुए चल रही है और वैसे यहाँ पे बहुत कुछ पंचायत में पता चलता है कि यहाँ पे काम हुआ है कि नहीं। ये सब तो काम हमारा है भाई कि यहाँ पे लोगों से बात करके पता करना। तो चलिए अब हम इस प्रोग्राम का ना यहाँ से शुरू करते हैं बात करना। तो देर किस बात की है, चलते हैं।
अपनी एक छोटी सी योगदान से भूखे व्यक्ति को खाना खिलाएं। रूफ फाउंडेशन की मुहिम अब कोई ना भूखा रहे से जुड़ें। रूफ फाउंडेशन डॉट ओ आर जी पर जाएं या नीचे दिए गए लिंक को क्लिक कर करें donate. Join hands to feed the hungry.
देखिए वैसे हम आ गए हैं यहाँ पर लोगों के पास और यहाँ के जो चाची दादी है ना, लोग बताएंगे कि यहाँ पे क्या कुछ काम हुआ है विकास के नाम पे और क्या कुछ नहीं हुआ है। वैसे काम भी हुआ है कि नहीं तो ये तो लोग ही बताएंगे। बताइए चाची कि काम हुआ है कि नहीं?
काम तो नहीं, काम तो नहीं हुआ है जे माने लैट्रिन न है, नल न है, घर न है,
मतलब ये वार्ड में नल जल का कुछ?
कुछो कुछो ना।
तो मुखिया जी से बात किए थे?
हाँ मुखिया जी आयल रहतन, सब बात हमसब कहली मुखिया जी के, बाकी न सुनलथिन।
ना सुने।
हाँ कहलथिन कि जे लगतै लगतै बनतै बनतै, बाकी न बनलै।
अभी नहीं तो अब तो चुनाव आ गया है नजदीक। अच्छा ये बताइए कि यहाँ पे जैसे कि कौन सा वार्ड ही पड़ गया, कौन वार्ड है ये?
कौन यो आठ नम्बर।
आठ नंबर वार्ड में जल नल का सुविधा नहीं मिल रहा है, ना कुछ का सुविधा मिल रहा है। ये बताइए कि जैसे कि पाँच साल का समय दे दी, अब तो चुनाव होने वाला है, तब कब लगेगा?
हाँ तो अब अब तो हुनका अब अथी होइके हन, तो अब इतना दिन में पाँच साल में न देलथिन तो अब कथी देथिन?
वृद्धा पेंशन मिलता है?
हाँ चार सौ मिलता है
आवास?
ना।
आवास भी नहीं मिला है। आपको क्या दिक्कत आ रहा है?
वही नल जल का है बाथरूम ना है।
मतलब ये इस वार्ड में काम ही नहीं हुआ है,
काम नहीं इस वार्ड में कोई काम ही नहीं हुआ है।
ना ना काम कोई काम ना भेल है। कोई काम नहीं भेल है।
कोई काम नहीं हुआ है इस वार्ड में। आठ नंबर वार्ड में कोई भी काम नहीं हुआ है जल नल चाहे गृह घर उर कुछ भी नहीं मिला है।
कुछ नहीं। जैसा कि अब तो चुनाव होने वाला है तो कार्य के आधार पे ही लोग मुखिया को चुनते हैं कि ताकि गांव का विकास करे, यहाँ के जितने भी वार्ड है वो सुचारू रूप से सारा काम चले, धरातल पर हो। तो इस मामले में आपको क्या लगता है कि आने वाला कल किसका भविष्य देखना चाहते हैं?
आने वाला भविष्य किसका देखना चाहता है? जो काम करेंगे उनका होगा, नहीं कि जो काम करेंगे उनका नहीं होगा।
कोई यहाँ पे कितने लोग विपक्ष में खड़े हैं?
विपक्ष में वही तीस बत्तीस आदमी खड़े।
तीस बत्तीस आदमी। तीस बत्तीस आदमी में आपको कौन लगता है कि काम करने लायक?
जो अब उस समय जब इलेक्शन आएगा उस समय देखा जाएगा कौन काम करना।
देखिए ये लोग ना पाँच साल का मौका देते हैं मुखिया को चुनकर, लेकिन पाँच साल के दौरान अगर ये चीज़ यहाँ पे इन लोग को विकास ना मिले, ना सुविधा मिले, धरातल पे काम ना हो, तो भाई थोड़ा सा तो दिक्कत है। वैसे एक और चाची है, इनसे भी बात कर लेते हैं। हाँ चाची, का परेशानी?
हम हमरो तो घर न है, बाथरूम न है, नल न है, आ चार सौ रुपया पेंशन के मिलैया।
मिलता है, बाकी सब कुछ नहीं है।
हाँ।
नल जल का सुविधा भी नहीं मिला, नाली, गली, ये भगवान चाची बता रही है।
नहीं ना नहीं नहीं।
तो मुखिया जी पास की फेल?
मुखिया जी कह के या कुछ न करता है।
तो पास की फेल क्या है?
फेल है, फेल हो जाए।
मुखिया जी अब फेल हतन।
देखिए यहाँ की जनता बोल रही है कि इस बार ये तो बात ठीक है, चाची कह रही हैं कि जो को, कोई भी हो इंसान अगर काम नहीं करेगा तो वो फेल ही होगा।
जब कुछ न कैलन तो, तो फेले ना हतन।
यहाँ पे इन लोगों को सुविधा मिलने में बहुत परेशानी हो रही है, जैसा कि यहाँ के लोगों से बात करके पता चल रहा है। और साथ ही बता दें कि इस वार्ड में यहाँ नल जल की सुविधा नहीं मिली है। तो चलिए और लोगों से बात करेंगे और पता करेंगे कि यहाँ पे लोगों को और क्या-क्या परेशानी हो रही है। आइए देखिए एक और दादी जी मिली है। वैसे तो ये लोग वृद्धा है, यहाँ पर हम पेंशन के मामले में पूछते, पेंशन मिला है?
तो है। हाँ पेंशन
मिलता है ना। अच्छा ये बताइए कि यहाँ पे मुखिया जी कुछ काम किए हैं?
कुछो ना, जल नल कुछो ना, पैखाना कुछो ना, घर देखियौ ना हमर जे कैसे है।
अच्छा, मतलब जल नल भी कुछ नहीं।
कुछो ना ना।
तो ये बताइए कि तो किस आधार पे, मतलब उतना दिन से क्या कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं?
हम सब बोल रहे हैं तब वो सुन नहीं रहा है।
नहीं सुन रहे, मतलब आते भी नहीं है देखने के लिए।
ना ना कुछो ना।
तो मुखिया जी पास की फेल?
अब फेले रहतन।
फेल। देखिए एक और चाची हैं जो कि पास करती क्या किए हैं जो पास रहेंगे। वैसे बाबा के पास, देखिए बाबा के पास भेज रहे हैं यहाँ पता करने के लिए कि इनको पता है कि का का काम हुआ है।
बाबा के पास जाइए, बाबा के पास।
वैसे चाची ना बाबा जी के पास भेज रहे हैं, यानी कि सब लोग पतिये पे भेजता है। चलिए बात कर लेते हैं। मुखिया जी कुछ काम किए हैं?
वो मुखिया जी का जो योजना आया उस हिसाब से काम किया है।
काम किया है, ऐसा तो नहीं जो नहीं किया है।
तो
रह गई बात कि जिस ढंग से काम होना चाहिए उस ढंग से नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है। तो इस मामले में मुखिया जी से बात किए थे?
हाँ, मुखिया जी से बात किया है।
हाँ, तो क्या बोले?
मुखिया जी तो भरोसा दे रहे हैं कि ये करेंगे करेंगे, लेकिन अभी तक तो नहीं हुआ है।
नहीं हुआ है। तो इस मामले में आप बात मतलब अभी तक सुनवाई नहीं हुआ।
अभी तक
अच्छा, नल जल का भी सुविधा आपको नहीं
नल जल का सुविधा हम लोग को नहीं आया। कई बार बुला करके बैठक भी हम लोग किया, मुखिया जी आश्वासन भी दिया जे इस बार आपको नल जल योजना आपके नज़दीक चालू किया जाएगा। आपके नज़दीक थोड़ा दिक्कत है, जिस वार्ड में नल जल होना है आठ नंबर, ये आठ नंबर वार्ड है, वहाँ नल जल हुआ है, लेकिन बीच में रेलवे लाइन है, इसलिए रेलवे लाइन के इधर नहीं हुआ, रेलवे लाइन के उस पार हो गया है।
हो गया है।
लेकिन इधर हम लोग सौ डेढ़ सौ आदमी जो हैं घर नल जल योजना से वंचित है।
अभी वंचित है उस चीज से नहीं वंचित। अच्छा,
और सरकारी कोई भी योजना
यहाँ नहीं हो पा रहा है।
ये आठ नंबर वार्ड में अभी तक नहीं हुआ है। आठ नंबर वार्ड योजना जो है, वार्ड जो है, योजना से वंचित है, चाहे मुखिया का हो चाहे किसी का हो।
जैसा कि देखिए ये चाचा जी बहुत कुछ बता दिए कि यहाँ पे आठ नंबर वार्ड में लोग वंचित हैं, किसी भी च- योजना से यहाँ के लोगों को जानकारी भी नहीं और इनफैक्ट उस काम का सुविधा भी नहीं मिल रहा है। धरातल पे काम ही नहीं हुआ तो कहाँ,
सरकारी योजना कोई भी उपलब्ध नहीं है।
जहाँ धरातल पे काम ही नहीं हुआ तो कहाँ से आज के
वृद्धा पेंशन बाबा कितना बार भरलथिन आ एक बेर सुनवाई नहीं।
वृद्धा पेंशन नहीं मिलता है।
नहीं,
नहीं तो पूछे मुखिया जी से,
और मुखिया जी तो कई बार ले गया भर के, लेकिन
अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुआ।
अभी तक आया नहीं है।
देखिए भाई, यहाँ के लोग थोड़े से परेशान हैं इस मामले में मुखिया जी थोड़ा ध्यान देना चाहिए, काहे कि यही लोग विश्वास पर आपको चुनते हैं और यहाँ पे लोगों को लोगों को सुविधा चाहिए होता है, खुशी-खुशी अपना अ, इस गांव में रहना चाहते हैं लोग, आपको विकास का मौका दिए। वैसे आइए और भी लोगों से बात करते हैं। हाँ बताइए कि मुखिया जी के बारे में क्या बताना चाहते हैं?
क्या बताए, कोई काम ही नहीं करते हैं, उनसे सब नाराज़ है।
उनसे सब नाराज है,
कुछ भी करने के लिए वो राजी नहीं होते हैं।
कुछ भी करने के लिए राजी नहीं,
इलेक्शन किए, जीत गए, लेकिन मतलब पब्लिक का कोई भी विकास नहीं करते हैं, कोई काम नहीं।
जीत गए, कोई काम नहीं कर रहे हैं। तो जैसा कि अभी चुनाव होने वाला है,
सब जगह सब कुछ का सुविधा हो रहा है, लेकिन यहाँ क्या दे रहे हैं? कुछ भी नहीं। नहीं घर दे रहे हैं, लैट्रिन का पैसा दिया हुआ तीन साल हो गया, अभी तक वो पास नहीं किए हैं।
हाँ अभी तक नहीं। अच्छा ये ब...
हम लोग अपना रुपया लगा के कर लिए, वो बोले जो देंगे, लेकिन अभी तक वो पैसा नहीं आया।
हाँ, उस मामले में क्या करेंगे वैसे?
बताइए क्या वो करेंगे? पाँच साल में जब इतना नहीं कुछ किए तो आगे वो क्या कहेंगे? कुछ भी नहीं करेंगे।
जैसा कि अब चुनाव होने वाला है तो इस मामले में आपको क्या लगता है कि, कि काम नहीं किए तो फिर तो आप लोग ही चुनती हैं इन लोगों को काम करने अ, करने के लिए, यहाँ का विकास करने के लिए, तो इस मामले में क्या बोलेंगी?
तो इस मामले में क्या चुनाव होगा वही देखा जाएगा।
चुनाव होने वाला है, देख
अभी तो किसी को नहीं चुने हैं जो किसको देंगे नहीं देंगे।
मतलब अभी भविष्य नहीं देखी है, ऐसे चुनकर थोड़ा
जानते नहीं हैं जब अभी कौन खड़ा है नहीं है। जब आएंगे दूरा पर तब ना जानेंगे जो कौन
मतलब ये मुखिया से लेकिन संतुष्ट नहीं, तो मुखिया जी पास की फेल?
नहीं है। अब क्या बताए, जब इतना बता दिए तो इतने ही से समझ जाइए।
फेल की पास तो बता दीजिए, फेल की पास।
डिटेल बता कर क्या करें, फेल ही है।
फेल है। देखिए जैसा कि यहाँ यहाँ दीदी जी बता रही हैं कि जब कुछ की ही नहीं है तो पास कैसे हो जाएंगे भाई। वैसे तो सही बात है, काम के आधार पे ही लोग यहाँ चुनाव करते हैं। और साथ ही बता दें कि अगर आपको पाँच साल का मौका दिया गया है तो लोगों तक तो ये सुविधा पहुंचाना आपका काम है भाई। बाकी कहीं गलती होता है तो जनता तो छोड़ता नहीं है। वैसे यहाँ पर विकास के मामले में यहाँ पे लोग बहुत परेशान हैं। आइए लोगों से बात करते हैं और पता करते हैं और साथ ही यहाँ से चलेंगे हम और भी लोगों से बात करने। चलिए आइए। देखिए वो चाचा जी हैं, इनसे पूछते हैं। हाँ बताइए चाचा जी, यहाँ के जो मुखिया जी हैं वो कुछ काम किए हैं कि ऐसे ही?
अब काम तो किया है, जो नल जल बना है अभी तक पानी नहीं आया है।
अच्छा, नल जल बना हुआ है लेकिन पानी नहीं आ रहा है।
नहीं आया है, यही तो काम हो रहा है।
तो बात किए थे मुखिया जी से?
हैं?
मुखिया जी तो कहते हैं जो रोजे पानी आता है, रोज आज खुलेगा बिहान खुलेगा, लेकिन कुछ नहीं।
लेकिन अभी तक नहीं।
खाली लूटे मचा हुआ है।
रोड बनाए हैं तो रोड तोड़वा का हुआ समूचे काट कूट कर खत्म कर दिया रोड के है।
हाँ, अच्छा,
तब इसको लिए तब कुछ सुनवाई नहीं होता है, न कोई देखने वाला है न कोई कहने वाला है। हैं? प्रशासन आया, फोटो खींच कर ले गए, काटा हुआ चीज को ऐसे कैमरा लगा कर खींच कर ले गए, लेकिन अभी तक ला उसको कोई सुनवाई नहीं।
सुनवाई नहीं हुआ। अच्छा ये बताइए कि जैसा कि अब तो चुनाव होने वाला है तो ये बात का भी उनको ध्यान नहीं आ रहा?
हाँ, ध्यान उनको आता था ऐसा होता है। देखिए तो देख कैसे रोड काटा हुआ है आगे में, चलिए ना दिखाते हैं अभी।
वो तो हम देखेंगे काहे कि हमारा काम है भाई कि यहाँ का जो विकास है वो हुआ है कि नहीं, हमको तो दिखाना है लोगों को। और जो पाँच साल का मौका आप लोग इतना ईमानदारी पूर्वक चुन के दे रहे हैं तो क्या विकास के मामले में कहाँ तक काम हुआ है, ये बताइए। वृद्धा पेंशन मिलता है?
वृद्धा पेंशन तो हमको मिलता है।
मिलता है। आवास मिला है? आवास, इंदिरा आवास वगैरह?
नहीं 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 नहीं
भी आवास नहीं मिला है। इस इस वार्ड में एक भी आवास नहीं मिला है।
कौन सा वार्ड है ये?
ये ग्यारह नंबर वार्ड है।
ग्यारह नंबर वार्ड में नहीं आवास मिला है ना, पानी का सुविधा मिल रहा है, सिर्फ टोटी लगा हुआ है, पानी नहीं आ रहा है।
नहीं मिला। बस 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 वो तो आई छः महीना से लगा हुआ है, अब पानी का था ही नहीं है।
हाँ। देखिए एगो चाचा जी बोल रहे टोटी लगा हुआ है लेकिन पानी का सुविधा नहीं है। वैसे बता दें कि यहाँ पे आने के बाद लोग परेशानी अपना सुनाना शुरू कर दिए हैं और साथ ही यहाँ पर लोगों का कहना है कि यहाँ पे कुछ भी काम विकास के मामले पे नहीं है और धरातल पर जो काम हुआ है उसका सुविधा भी नहीं मिल रहा है। ये देखते हैं।
उसको लीजिए।
देखिए ये च, आ, ये चाचा दिखाना चाहते हैं कि यहाँ पे टोटी तो लगा हुआ है लेकिन पानी कितने दिन से नहीं आ रहा है, जब से
कितने अभी तक लाए नहीं किया है,
बैठा के अब चुपचाप रह गया लोग।
अभी तक ला पानी नहीं आया, नहीं आया।
पानी नहीं आया है। भाई ये तो गड़बड़ मामला है, काहे कि जो जो जल नल जल का योजना के तहत यहाँ पर पानी की सुविधा मिलनी चाहिए थी, वो
गड़बड़ मामला नहीं है, बहुत खतरनाक मामला है।
इस वार्ड में पैखाना के पैखाना के लिए लोग घूस वसूल लिया कि आज तक किसी को एक पैखाना नहीं मिला।
सुविधा
नहीं मिलता है।
हाँ,
घूस लेने के लिए बात करता है, पैखाना का पैसा नहीं सरकार पास कर दिया है, हैं?
अच्छा।
आप पैसा नहीं देता है, कहता है जे अभी होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा।
देखिए जैसा कि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ही परेशानी हो रखी है
है?
पैंसठ बरस उम्र हो गया लेकिन अभी तक वृद्धा पेंशन नहीं हुआ।
और मुखिया जी सुनवाई अभी तक नहीं की है, इनको पेंशन भी नहीं मिल रहा है। इस मामले में बात किए थे?
हाँ,
इस बात पे बात किए थे?
किससे बात करें? मुखिया को कहते हैं तो सुनबे नहीं करता है, वो नहीं देखता है जो पैंसठ पैंसठ बरस का उम्र हो गया।
मुखिया जी तो हमको फोन किए कि आपको पास कर गया है।
आपका भी नहीं हुआ है,
नहीं, हमारा अड़सठ बरस उम्र है और हमारा सामने में जिसको बाप के शादी हुआ है उसको बच्चा को मिल रहा है पेंशन,
कोई काम नहीं, ग्यारह नंबर वार्ड में कोई काम नहीं है,
लेकिन आपको नहीं।
हमको नहीं। इसमें हमारा कम से कम दो हजार से ऊपर रुपया खर्चा हम कर चुके
इस बार ग्यारह नंबर वार्ड के कोई जनता वोट गिराने नहीं जाएगा पंचायत चुनाव में।
नहीं जाएगा। हम लोग बोर्ड लगा रहे हैं यहाँ पर।
हाँ।
जैसा कि देख रहे हैं यहाँ ग्यारह नंबर वार्ड में बहुत बुरा हाल है। जैसा कि यहाँ के बुजुर्ग लोग कह रहे हैं, यहाँ पे तो कुछ विकास के मामले पे बात नहीं दिख रहा है। वैसे तो हम इनसे पूछना चाहेंगे, ये बताइए कि आने वाला तो चुनाव है, वोट नहीं देंगे तो कोई तो ऐसा इंसान को आपने सोचा होगा जो इतने लोग खड़े हो रहे हैं, किसी पर विश्वास कहीं ना कहीं आपका होगा कि आने वाला कल हम उनको देंगे, तो ऐसा कोई है?
है, है विश्वास तो करके हम लोग वोट दे रहे हैं, आ हम लोग को कुछ मिलता ही नहीं है।
आदमी वहाँ हुए बैठे हुए कुर्सी पर,
वो राजेश जी है ना, वो हम लोग को उन्हीं का, वो हम लोग तो उन्हीं को देते हैं, लेकिन नहीं जीत रहा है लोग।
वो हम लोग उन्हीं का है, जीता है नहीं।
का है कि यहाँ पर राज दूसरा है, यादव का संख्या है।
देखिए भाई, ये यहाँ पे दूसरा मामला आ रहा है, जैसा कि यहाँ के लोग कह रहे हैं, आप तो सुन रहे हैं भाई, यहाँ सब चीज़ यहाँ के लोग बोलेंगे और पोल तो मेरा काम है Nation Bharat के द्वारा आप तक खोल के दिखाने का। वैसे चलिए और एक और आदमी से बात कर लेते हैं और जानते हैं कि यहाँ पर वैसे विकास के दौर में ये मुखिया जी जैसा ये लोग बता रहे हैं कि काम नहीं किए, तो कोई तो जिस पे विश्वास करके सोच रहे हैं कि आने वाला कल जिसको दे तो इन लोग का भी समाधान हो, तो आइए बात करते हैं।
वो हमसे पाँच हज़ार रुपया इंदिरा आवास पास कराने के लिए ले लिए हैं, लेकिन अभी तक एक रुपया भी नहीं दिए हैं।
इंदिरा आवास का आपने फॉर्म भरा लेकिन पाँच हजार रुपया भी दिए, लेकिन उसका कोई सुनवाई, इस बारे में बताएं मुखिया जी को
हाँ। कोई सुनवाई नहीं है। हाँ, हम लोग बताए हैं, कुछ भी नहीं बोले हैं मुखिया जी।
तो क्या बोले?
कुछ भी अभी तक नहीं बोल।
नहीं।
पानी का सुविधा मिल रहा है?
नहीं नहीं मिल रहा है।
नहीं मिल रहा है। नाली न, नाली गली का?
कुछ भी सुविधा नहीं मिल रहा है।
तो मुखिया जी पास की फेल?
फेल।
फेल। देखिए ये जैसा कि बता रही हैं, और भी लोगों से बात करेंगे, जैसा बता रही हैं कि यहाँ पर काम के मामले में ज़ीरो है। अब इनसे भी बात कर लेते हैं। ये बताइए कि मुखिया जी के बारे में बताइएगा कुछ।
मुखिया जी के बारे में यह बताएँगे जो कुछ नहीं कर रहे हैं गाँव में।
इस गांव में कुछ नहीं कर रहा।
कुछ नहीं कर रहे हैं। घर नाप के गए ज़मीन रोड बनाने के लिए तो वो नहीं बनाने हैं। पानी के नल गाड़ दिए हैं, पानी उनी कुछ नहीं दे रहे हैं मुखिया जी।
तो अब तो चुनाव आने वाला है, वैसे कहीं कहीं कुछ काम के आधार पे कहीं पता है कि काम हो रहा है, लेकिन यहाँ पर मतलब आपको न...
कुछ नहीं हो रहा है यहाँ पर तो कुछ नहीं हो रहा है। अलग बलग सुन रहे हैं जो यह चीज़ दिया है वह चीज़ दिए हैं, यहाँ तो कुछ नहीं दिए हैं।
पहले जगन्नाथ राय उनसे पैसा ले लिए और तब भी पर भी पास नहीं करे जगन्नाथ राय पंच थे।
अच्छा अच्छा, पंच थे वो भी नहीं पास करवाए। देखिए यहाँ पे बहुत दुख है, यहाँ पे लोग बहुत कुछ बता रहे हैं कि यहाँ होने के बावजूद आवास के लिए इन्होंने पैसा दिया इंदिरा आवास के लिए, लेकिन उसके बावजूद भी इनको आवास नहीं मिला। वैसे आ, मैं बात करूंगी, क्या इनसे बात कर लूँ ना? हम्म। शिक्षा, ये बताइए कि आप तो नौ युवा से हैं, यहाँ पर शिक्षा के मामले में कैसा
बहुत गंदा चलता है, बहुत ज़्यादा।
गंदा चलता है क्या? जैसे
जैसे कि अब बच्चा लोगों को कोई वो पढ़ाई के लिए कुछ नहीं है, कुछ नहीं, बिल्कुल नहीं।
हाँ,
छोटा बच्चा लोग है, आंगनबाड़ी ये सब में जाए, कुछ भी उन लोग का तो और गंदा चलता है, कुछ नहीं होता है पढ़ाई में।
कुछ आंगनबाड़ी में भी नहीं होता। अच्छा ये बताइए कि जैसे कि आप यहाँ रह रही हैं तो बहुत कुछ देखी होंगी विकास के मामले में, जो मुखिया जी तो क्या काम?
मुखिया जी कुछ नहीं करते, खास करके ग्यारह नंबर वार्ड, इसमें तो कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं।
कुछ नहीं होता। इसका रीज़न जानने की बात पूछी कभी इनकी, पता चला?
पूछते हैं, कुछ बताते नहीं हैं वो, कुछ नहीं बताते, कुछ नहीं।
कुछ नहीं बोल। भाई ये तो यहाँ पे अजीब सा माहौल है ग्यारह नंबर वार्ड में, जैसा कि लोगों से बात करके देख के और जो दिखा रहे साक्ष्य के साथ लोग बात कर रहे हैं कि यहाँ पर विकास के मामले में ज़ीरो, जैसा कि लोग भैया कह रहे हैं। हमारा तो काम है यहाँ के लोगों से बात करके साक्ष्य के साथ आप तक पहुँचाना, बाकी तो रिजल्टिंग समझ गए ना। चलिए और लोगों से बात करते हैं और देखते हैं क्या-क्या यहाँ पे और परेशानियां हैं। आइए देखिए भाई, यहाँ पे एक और परेशानी आ रखी है, जैसा कि यहाँ के लोगों का कहना है कि जो रोड बना है, ये रोड जो है भैया कल परसों बना था और आज ख़त्म हो गया है। वैसे लोगों का कहना है, पूछते हैं कि क्या कारण है। आइए, हाँ बताइए, क्या बता रहे थे आप?
रोड में पानी नहीं पटा, सीमेंट बालू कम था, इसलिए रोड दो दिन पहले बना, दो दिन में टूट गया। चल के देखने का चीज़ है।
चल के देखने का चीज़ है वो तो हम भैया देखेंगे, लेकिन ये बताइए कि यहाँ इसके बारे में आपने शिकायत दर्ज किया, ये बताया आपने किन्हीं को?
हाँ, एक दिन एक दिन बताए थे, एक दिन और पत्रकार लोग आए थे, फोटो वोटो खींच करके जी।
अच्छा, तो दिखाए थे, लेकिन इस मामले में मुखिया जी को कुछ कानों कान खबर गया?
हाँ, खबर गया है, कोई नहीं सुनने के लिए तैयार है, कोई नहीं तैयार है, नहीं।
सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो जैसा कि यहाँ पे जो बनवा रहे थे उनके दौरान आप लोग यहाँ पे जा, मतलब लोग खड़े थे ना जिस दिन बन रहा था?
हाँ हाँ, खड़े थे, लेकिन कोई किसी को बात नहीं सुन रहे थे।
कोई किसी का बात नहीं सुनता है यहाँ पे।
कोई नहीं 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 नहीं।
तो इस मामले में मुखिया जी भी अभी कुछ नहीं किए।
जो अपना मन में आया वो किया, कुछ नहीं, कोई नहीं कुछ किया है।
तो दो दिन में रोड बना और ध्वस्त भी हो गया।
हाँ, देखने का चीज़ है।
अरे वाह भैया, जैसा कि बता रहे हैं यहाँ पे इन लोगों ने बताया कि जो रोड बन रहा है वैसे यही रोड है, आप देख सकते हैं ये ध्वस्त भी हो गया है। देखिए जैसा कि यहाँ पे जैसा बताए थे कि यहाँ रोड जो बना है वो अब ये दरार पड़ चुका है और इस एक तरफ झुक रहा है और साइड से निकल भी रहा है। ऐसा रोड बना के भैया क्या कर रहे हो, यहाँ का विकास नहीं, समझ गए ना, क्या कि हम कुछ बात तो बोल नहीं पाते हैं, यहाँ के लोग ही बता देते हैं। और यहाँ विकास के नाम पे लोग बहुत परेशान हैं और कुछ नहीं कह सकते। और साथ ही बता दें कि अब तो चुनाव है भैया, अब तो ये यहाँ के लोग ही बताएंगे कि अब मुखिया जी से खुश हैं कि ना। अब इसी के साथ हम यहाँ के लोगों से बहुत कुछ जाने हैं और यहाँ पे आ, पता चला है कि विपक्ष में भी लोग बहुत खड़े हैं, तो कुछ लोगों का नाम आ रहा है, तो चलिए ना उन्हीं से बात कर लेते हैं और पता कर लेते हैं और भी चीज़। कहे कि ई जो पंचायत में कुछ मिल रहा है ना वो पेचीदा मिल रहा है। और यहाँ पर मैं बनूँगा मुखिया वाले प्रोग्राम में तो देखना पड़ेगा ना खड़ा होने लायक, काहे कि यहाँ की जनता तो अभी तक परेशान है, अब आने वाला कल कैसा विकास लेकर आएगा यहाँ के लोग ही बताएंगे। तो चलिए बात करते हैं।
हमको चार गो बेटा है, हम एगो अपने पाँच गो और तीन गो पुतोह है। और
राशन नहीं मिल रहा है।
अरे हम तो घाट पर जा रहे लेकिन हमरा राशन न कहना मिलैया, पानी भी लगा देलहुँ, पानी न कहना मिलैया।
तो मुखिया जी से बात किए थे
मुखिया जी के हजारों गुल कहे,
लेकिन कोई सुन नहीं हुआ।
सुनवाई होगा होगा होगा, बिजली लगा दिया तो कहिया होगा।
आइए दादा जैसा देखिए भाई, ये तो परेशान यहाँ की जनता बता रही है कि किस मामले में क्या परेशानी हो रहा है, और साथ ही परेशान होकर चिढ़ गए हैं यहाँ के लोग, काहे कि कोई सुनवाई नहीं हो रहा है। वैसे तो हमारा काम है भाई यहाँ के लोगों के बारे में जो विकास है, विकास के बारे में पता करना, जो काम दिए हैं सरकार वो पूरा तरीके से धरातल पर हुआ है कि नहीं, सुविधा मिल रहा है कि नहीं, वो यहाँ की जनता बता रही है और हम आप तक पहुँचा रहे हैं। तो चलिए अब देर नहीं करेंगे, अब जानेंगे कि यहाँ पे और भी विपक्ष में जो खड़े हैं लोग, उनमें से कौन से लगते हैं कि आने वाला कल उनके हाथ में है। चलिए आइए।
जैसा कि यहाँ पे बहुत सारे परेशानी इस पंचायत में देखकर लोगों का सुन के बहुत अजीब लगा, लेकिन इसी के साथ जैसा कि कहना है कि कार्य के आधार पे लोग चुनाव करते हैं अपने भविष्य के लिए, मुखिया पद के लिए। तो इसी के साथ आपको बता दें कि जहां विपक्ष की बात करें तो यहाँ पे विपक्ष में बत्तीस लोग खड़े हैं और साथ ही एक विपक्ष भावी प्रत्याशी भी है मुखिया के लिए, तो उनसे मुलाकात हुई। वो डॉक्टर साहब हैं, लेकिन इनसे तो हम बात करके पूछेंगे कि भाई का काम किए हैं यहाँ और क्या कर रहे हैं समाज सेवा में, जो कि आने वाला भविष्य अगर लोग इनके हाथ दे तो क्या विकास होगा, क्योंकि लोग तो देने के बाद पछतावा कर रहे हैं कि आज उनके घर न- नल की सुविधा लगी हुई है नल, लेकिन पानी नहीं मिल पा रहा है। तो इसी के साथ इनसे बात कर लेते हैं और जानते हैं कि वर्तमान में जो मुखिया जी हैं वो क्या किए हैं और इनका क्या लक्ष्य है इसके लिए। नमस्कार सर, ये बत, आपका नाम क्या हुआ?
आपको भी नमस्ते। राजेश कुमार,
राजेश कुमार। जैसा कि यहाँ पर इस पंचायत, जिस पंचायत के रहने वाले आप बता दीजिए।
BAHUARA हाज BAHUARA पंचायत हुआ, हाजीपुर ब्लॉक हुआ, वैशाली जिला।
हाँ, तो इस पंचायत के लिए आप जैसा कि भावी प्रत्याशी के रूप में आ रहे हैं, तो क्या लक्ष्य लेकर आ रहे हैं और अपने आप को आगे कैसे मुखिया के रूप में देख रहे हैं?
जी। सबसे पहले कि मेरी वाइफ Laxmi Pradhan यादव यहाँ की मुखिया होंगी, यहाँ रिजर्वेशन सीट है। और अभी तक हम बहुत से ऐसा काम किए हैं समाज में, मुखिया न रहते हुए, किसी पद पर न रहते हुए। जैसे कि जब कोरोना काल हुआ, सबसे पहले पूरे पंचायत में ही नहीं, अगल बगल के पंचायत में भी सबसे पहले सरकारी योजना से पहले हमने सैनिटाइज़र बंटवाने का काम किया, मास्क बंटवाने का काम किया, उसके बाद साबुन बंटवाने का काम किया, जिसके लिए मेरे ऊपर एफ आई आर भी किया गया। ये सारी बात हुई। बगल में मेरा विद्युत स्टेशन मार्केट है, वहाँ पर अभी से दस साल पंद्रह साल पहले से हमने रंगदारी को समाप्त किया। उसके लिए भी हमको केस लड़ना पड़ा, पुलिस का सहयोग मिला, यहाँ के जनता का सहयोग मिला। उसके बाद जब भी जनता को जिस तरह की आवश्यकता होती है उस समय हम तत्पर रहते हैं।
तब आप मदद
इसकी जानकारी आपको यहाँ के हमारे आदरणीय जनता से भी मिल जाएगी।
देखिए, जैसा कि आप बता रहे हैं कि यहाँ पे लोगों के लिए मदद कर रहे हैं, आने वाले कल में लोग निस्वार्थ मदद का रखते हैं आप लोगों से, तो वैसे स्थिति में जो वर्तमान मुखिया जी हैं उनका क्या, आपका क्या है कि वो काम किए हैं?
काम जैसे नल जल का काम सभी वार्ड में अधूरा है। एक नंबर वार्ड में सबसे पहले नल जल का जो मोटर था वो जल गया। वहाँ के जो वार्ड हैं, वर्तमान वार्ड सुंदरी देवी, उन्होंने अपने पैसा से, हालांकि बीडीओ साहब आश्वासन दिए थे, फिर भी अपने पैसा से उन्होंने क्या बोलते हैं उसको, मोटर लगवाए हैं, लगवाने जा रहे हैं। दो नंबर में भी काम पानी समय से नहीं मिलता है। तीन नंबर में आधा बस्ती में नल जल गया है, आधा में नहीं गया है। चार नंबर में आधा में पानी जा रहा है, आधा में नहीं जा रहा है। पाँच का भी स्थिति नहीं अच्छा, पाँच का टावर टूट गया। छः की स्थिति अच्छी नहीं है। सात में अधूरा काम है, आठ में अधूरा काम है, नौ में अधूरा काम है, दस में बिजली नहीं होने के कारण नल जल का पानी समय से नहीं मिल पा रहा है। ग्यारह का स्थिति जो है आप लोग देख ही के आए हैं। बारह के बारे में हम ज़्यादा नहीं बता सकते हैं।
वैसे तो हम सारा वार्ड घूम के आए हैं और जहाँ पे हाँ।
जी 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 तेरह नंबर वार्ड में जहाँ शायद हम आपको, हम अपना आँख से देखे हैं कि आप मुखिया जी से बात, मुखिया पति से बात, सुरेश राय जी से बात कर रहे थे, उसमें दलित बस्ती में अभी तक पानी नहीं गया है, जबकि दलित बस्ती में पहले पानी जाना चाहिए। जिसकी जिसकी लिखित सूचना हम बीडीओ साहब को, डीएम साहब को और मुख्यमंत्री साहब को भी दिया, जिसका रिसीविंग मेरे पास है, लेकिन न इस पर डीएम साहब सुने, न डीएम साहब सुने, न मुख्यमंत्री साहब सुने, न बीडीओ।
देखिए, जैसा कि डॉक्टर साहब दिखा रहे हैं कि जहाँ पर मुखिया जी से बातचीत हो रही थी, जिस अंतर्गत हम बहुत कुछ पूछ रहे थे, ये दिखा रहे हैं आपको ये कि यहाँ इस दौरान जो दलित बस्ती वहाँ का है, जैसा कि मैंने मुखिया जी से भी पूछा था, मुखिया पति जी से भी, कि आपके यहाँ क्या-क्या विकास का काम हुआ है, तो उस अनुसार उन्होंने तो बताया, बट यहाँ पर आने पर यहाँ पता चलता है, यहाँ के लोगों से बात करने से पता चल रहा है कि कुछ चीज़ें नहीं हुई हैं और इन्होंने उस चीज़ के लिए आवाज़ भी उठाई और साथ ही डीएम ऑफिस में जाकर इस बारे में बता सूचना भी दी, पर अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुआ है। वैसे ये बताइए कि आपका लक्ष्य क्या है आने वाले कल के लिए?
मेरा सबसे पहला लक्ष्य होगा BAHUARA पंचायत से घुसखोरी को बंद करना, बिचौलिया से दूरी करना समाज के लोगों को। और तीसरी नंबर ये बात होगी कि अंत्येष्टि योजना में तीन हज़ार रुपया दिया जाता है, जबकि आप हमारे लोग से पूछ सकते हैं, किसी को मिला, किसी को नहीं मिला, जिसको मिला उसको पंद्रह सौ रुपया मिला। मेरे पंचायत में कफन की चोरी भी हो रही है, इससे नीचे स्तर की बात क्या हो सकती है।
हम्म। अच्छा, तो जैसा कि यहाँ पे लोगों की जो अ, सुझाव आ रही है कि यहाँ पे अब जैसे कि बहुत कुछ बातें सुनकर उन लोगों ने वोटिंग दिया कि आने वाला कल हमारा उम, विकास हो गांव का, हमें सारे ची- योजनाओं की सुविधा मिले, तो वैसे स्थिति में लोग थोड़े से असमंजस में पड़ गए हैं, तो आने वाले कल के लिए चुनाव करने के लिए बहुत डरे से रह रहे हैं, तो इस मामले में क्या बोलेंगे?
बिल्कुल, चूँकि जनता के लिए ही नहीं, हमारे जो अभी चुने हुए वार्ड सदस्य हैं, उन लोगों को भी मैं मदद कर रहा हूँ। यह देखिए, यह भी मेरे पास डीएम साहब का रिसीविंग है। तीन नंबर वार्ड से स्पष्ट रूप से पच्चीस परसेंट घूस मांगा गया है मुखिया पति सुरेश राय द्वारा, जिसका रिटर्न मेरे पास है, हार्ड कॉपी मेरे पास है। डीएम साहब जब बीडीओ साहब को प्रेशर दिए, फिर बीडीओ साहब के कहने पर पचास हज़ार रुपया मात्र भेजा गया है। क्या पचास हज़ार रुपया में गली नली का काम हो जाएगा? वह काम भी अधूरा है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, जिसकी जिसको जेई साहब, बीडीओ साहब, सभी लोग हमको लगता है कि 2019 में ही पास कर दिए हैं, एस्टीमेट बन गया है, सारा पैसा हो गया है। क्या 2019 के पास उन्नीस दो हज़ार उन्नीस के बाद वार्ड नंबर तीन के लिए हमारे मुखिया जी के खाता में पैसा नहीं आया?
इसका विवरण के लिए। अच्छा, तो ये चीज़ जो आप कर रखे हैं तो इसके पीछे तो सुनवाई की जारी होगी।
सुनवाई क्या जा रही है, बार बार रिमाइंडर किया जा रहा है, आश्वासन दिया जा रहा है मुखिया जी द्वारा, जैसा कि हमको वार्ड सदस्य द्वारा बताया गया है, हमको ये पता नहीं है, लेकिन वार्ड सदस्य से जब हम पूछते हैं तो वो बोलते हैं कि आश्वासन मिला है, आज हो जाएगा, कल हो जाएगा, परसों हो जाएगा।
तो जैसा कि अब तो चुनाव आने का समय हो गया, आपकी तैयारी कैसी?
मेरी तैयारी बहुत अच्छी है, हम एकदम निसंदेह हैं इस बार चुनाव के लिए। हम पहले बार चुनाव लड़े, हम रनर रहे हैं, जनता हमको बहुत प्रेम किया था और इस बार हमको पूरा भरोसा है। जिस तरह से जनता हमको मान सम्मान अभी से ही दे रही है, हमको पूरा भरोसा है कि मेरी पत्नी Laxmi Pradhan यादव इस बार पंचायत का मुखिया बनेगी और पंचायत को क्या बोलते हैं उसको <laughs> नहीं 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 चहुमुखी विकास विकास करेगी और बिचौलिया से इसको दूर ले जाएगी।
उज्जवल विकास। अच्छा, चौमुखी विकास दूर। जैसा कि देखें कि यहाँ पे जो भावी प्रत्याशी हैं, इनकी पत्नी वो उनका दौरा तो शुरू हो गया है और जैसा कि यहाँ के जो भी काम में कठिनाई परेशानी हो रही है वो सब चीज़ का इन्होंने उंगली और आवाज़ भी उठाया है। भाई ये चीज़ यहाँ तक ये कर दिए हैं कि वहाँ तक सुन सुनने को उतारू हो गए हैं मुखिया जी और साथ ही यहाँ पे अभी तक सिर्फ समय दे रहे हैं, बाकी तो कार्रवाई यहाँ के लोग ही बता रहे हैं कि अभी तक कोई काम उसके बावजूद भी नहीं हुआ है। साथ ही ये उज्जवल भविष्य लेकर आ रहे हैं कि यहाँ के विकास जो चाहिए वो होगा, वो योजनाएं जो हैं वो धरातल पर दिखेंगी और साथ ही ये ऐसे प्रत्याशी हैं जो कि लोगों के सामने अभी से नज़र में आने लगे हैं। तो इसी के साथ हम आप सभी से इजाज़त लेंगे, यहाँ से अलविदा लेने का, और मिलेंगे दूसरे पंचायत में। वैसे तो यहाँ पे पता चल ही गया आपको कि क्या चीज़ हो रहा है, क्या चीज़ चाहिए यहाँ पर, और बताने की तो ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ तो सब कुछ दिखा दिए हैं आपको और यहाँ के लोगों से बात करके पता चल गया कि पाँच साल के दौरान क्या-क्या काम हुआ है। तो इसी के साथ नमस्कार।
लेटेस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।